नमस्कार दोस्तों, Jharkhand Defence Job के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, राज्य में बड़े पैमाने में तेजी से नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो रही है, लेकिन राज्य के जो अभ्यर्थी है उनके लिए दुर्भाग्यपूर्ण बातें हैं। तो दोस्तों, मैं बता दूं आप सभी को, वीडियो पे वही अभ्यर्थी जुड़े जो झारखंड के मूलवासी है, और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा फ्रेंड। आपका जो हक का लड़ाई है, यही चैनल आप लोगों को आगे की ओर ले जाएगा और आपकी जो हक है वह दिलाएगी। तो दोस्तों, मैं बता दूं, झारखंड डिस्ट्रिक्ट कोर्ट यानी सिविल कोर्ट की भर्ती का जो विज्ञापन है दोस्तों वह रिलीज हो चुकी है, लेकिन बाहरी स्टेट को न्योता दिया जा रहा है, यानी अब बाहर के अभ्यर्थी अब जनरल सीट में फाइट करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में पूरी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं, इनको रोकना कैसे है, आप सभी वीडियो पे बने रहे। और विज्ञापन में दोस्तों कौन-कौन से पोस्ट भरे जाएंगे, इनकी योग्यता क्या रहेगी, वीडियो में पूरी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। और आज के सभी अभ्यर्थियों से मैं कहना चाहता हूं, आप सभी जगह रहें, तभी दोस्तों आप लोग यूनाइट हो पाएंगे। वीडियो पे बने रहिएगा अंत तक, पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। चैनल पे नए सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए विज्ञापन के ऊपर। तो सबसे पहले मैं बता दूं, आज रात आठ बजे राज्य के सभी अभ्यर्थी जो मूलवासी है, खतियानधारी है, तो दोस्तों मैं दूध का दूध और पानी का पानी करने आ रहा हूं रात आठ बजे। राज्य में ऐसा ही नियोजन नीति बनना चाहिए, तभी जनरल सीट में दोस्तों बाहरी राज्य के अभ्यर्थियों को हम लोग रोक सकते हैं, नहीं तो दोस्तों बिल्कुल नहीं रोक सकते हैं। और आप लोगों की सख्त जरूरत है मुझे सपोर्ट करने की। तो दोस्तों मैं बता दूं, अब बाहरी राज्यों को न्योता दिया जा रहा है। आइए आप लोग फॉर्म डालिए, आइए आप लोग जनरल में फॉर्म डालिए और आप लोग सिलेक्शन लेकर जाइए। झारखंड का लड़का यहाँ घंटा बजाएगा सभी मंदिर में, देवघर है, बासुकीनाथ है, मल्लूटी है, ये दोस्तों हम दुमका के हैं। तो आप लोग तैयार हो जाए, आगाज युद्ध हो चुका है दोस्तों, ठीक है। तो देख सकते हैं ये जो सिविल कोर्ट का जो भर्ती निकल कर आया है, व्यवहार न्यायालय जमशेदपुर पूर्वी सिंहभूम, और विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार तेईस, अट्ठारह जनवरी दो हज़ार तेईस। यानी दोस्तों सभी अभ्यर्थी फॉर्म को भर सकते हैं। सिविल कोर्ट ग्रुप सी और ग्रुप डी का भर्ती निकल कर आया दोस्तों, काफ़ी अच्छे पदों पे भर्ती निकल कर आई है। तो झारखंड का जो फॉर्म है दोस्तों, पाकिस्तान, युगांडा, ब्राजील, अमेरिका सभी राज्य के डालेंगे, साथ ही बिहार, यूपी, राजस्थान सभी डालेंगे। तो दोस्तों सिर्फ मैं चाहता हूं झारखंड के अभ्यर्थी डाले। तो देख सकते हैं चालक का जो पद है फ्रेंड, टोटल एक पद है, ठीक है। और ये व्यवहार न्यायालय सिविल कोर्ट जमशेदपुर पूर्वी सिंहभूम का है। और दफ्तरी के सीट पे तीन पोस्ट है। पदचर सह आदेशपाल ग्रुप डी का जो है दोस्तों सत्ताईस पद है। और ये दोस्तों विज्ञापन मैं थोड़ी देर बाद telegram ग्रुप में डाल दूंगा, टेलीग्राम को जरूर सर्च कर ज्वाइन कर लीजिएगा। और माली ग्रुप डी का दोस्तों एक वैकेंसी है, ठीक है।
तो राज्य के हमारे जितने भी मूलवासी हैं, आज रात आठ बजे हम चाहते हैं राज्य में ऐसा नियोजन नीति बने। और दोस्तों नियोजन नीति अभी कैसी बन रही है, क्या समीक्षा हो रही है, वो दोस्तों मैं आप सभी को बीच में बताने आ रहा हूं। तैयार रहिएगा आज रात आठ बजे, ठीक है। और क्या झारखंड के कुछ ऐसे भी यूट्यूब चैनल दोस्तों मैं टाइम आने पे उनका भी जो है उजागर करूंगा आप लोगों के सामने, जो झारखंड में रहते हैं, झारखंड का माटी का यहाँ पर खाते हैं और यहीं से दोस्तों आप लोगों को कोर्स बेचने के चक्कर में बाहरी राज्य को घुसाना चाहते हैं, जो कि दोस्तों मैं बिल्कुल ऐसा होने नहीं दूंगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये सभी वैकेंसी की डिटेल्स है, आप चेक कर ले। सबसे बड़ी बात, ये सभी हटाइए, ये सभी देखिए चालक ग्रुप सी का जो है दोस्तों, ये इनकी योग्यता जो है मैट्रिक के साथ एलएमबी ड्राइविंग लाइसेंस। और दोस्तों आप लोगों का ड्राइविंग रूल्स का जो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, साथ ही ग्रुप दफ्तरी के लिए मैट्रिक पास, एक वर्ष का कार्य अनुभव, कौशल जांच एवं साक्षात्कार, ठीक है। साथ ही फ्रेंड ये सभी का जो योग्यता दी गई है आप लोग अच्छे से चेक कर ले। तो चलिए सबसे पहले मेन पॉइंट को देखिए। आइए हमारे झारखंड में फॉर्म डालिए और झारखंड के युवा यहाँ बेरोजगार रहेंगे, बाहरी राज्य के अभ्यर्थी जाएंगे, यहाँ का यहाँ का लड़का घंटी हिलाएंगे। देखिए उम्मीदवार भारत का नागरिक हो, ठीक है। आइए आप फॉर्म डालिए झारखंड में, आइए आपका स्वागत है सभी बाहरी अभ्यर्थी को। राजस्थान से आइए डालिए, बिहार से आइए डालिए झारखंड में। और दोस्तों वैसे ही नियोजन नीति बनने जा रहा है और मैं इनका सख्त आवाज़ उठाऊंगा, सख्त विरोध करूंगा। ऐसा नियोजन नीति नहीं चलेगा, बाहरी नियोजन नीति नहीं चलेगा। तो देख सकते हैं शारीरिक रूप से स्वस्थ हो, चरित्र अच्छा हो, यही दोस्तों योग्यता है, यानी भारत के अभ्यर्थी डाल पाएंगे। बाकी जो अपने कोटा के जो है वो तो डालेंगे ही अपने कोटा पे, यानी जनरल पे जो है बाहरी राज्य के अभ्यर्थी अब आएंगे। तो दोस्तों जेएसएससी की भर्ती में ऐसा कुछ भी नहीं होने देने वाले हैं। आप लोग जुड़े रहे, जो झारखंड के मूलवासी हमारी भावनाओं को समझेंगे, हमारा सपोर्ट जरूर करेंगे। और फ्रेंड आप लोगों का जो ये जो गणना की जाएगी एक आठ दो हज़ार बाईस से की जाएगी। अधिकतम उम्र सीमा पैंतीस वर्ष, एस टी एस सी के लिए दोस्तों चालीस वर्ष और B C one B C two के लिए अड़तीस वर्ष रखी गई है। साथ ही दोस्तों ये जो फॉर्म दोस्तों आप लोगों को ऑफलाइन भरने हैं, ठीक है, उम्र शैक्षणिक हो गया, सभी को सौ अभी प्रमाणित साथ में दोस्तों लिखने हैं। उम्मीदवार अपना सौ हस्तलिखित प्रवेश पत्र देवनागरी लिपि में प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश के सिंहभूम में संबोधित करते हुए सत्रह फरवरी तक के अंदर स्वयं या निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट द्वारा दिवस के साढ़े दस बजे तक जमा कर सकते हैं। उपरोक्त तिथि के उपरांत आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे। और फ्रेंड आप लोगों का जो है चालीस रुपये का डाक टिकट सटा हुआ हो, आवेदन पत्र के साथ संकलन हो। तो सभी डॉक्यूमेंट्स को दोस्तों सजा के और ये विज्ञापन को आप डिस्ट्रिक्ट ई कोर्ट्स या जमशेदपुर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या दोस्तों मैं telegram ग्रुप में डाल दूंगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है आप लोगों का जो सिलेक्शन होगा फ्रेंड वह परीक्षा या साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो सीटों की संख्या बढ़ सकती है, घट सकती है। और आवेदन भेजने का जो पता निबंधित डाक या हाथों हाथ देख सकते हैं, या स्पीड पोस्ट सेवा में प्रहरी न्यायाधीश व्यवहार न्यायालय जमशेदपुर पूर्वी सिंहभूम पिन कोड ये, और या दोस्तों आप लोग भेज सकते हैं। और ये ऑफलाइन के माध्यम से यहाँ पर आप लोग देखिए आवेदक का नाम दोस्तों और एक फ़ोटो कैसे बनाना उसका एक वीडियो मैं अलग से डिटेल्स बता दूंगा, कैसे बनाने हैं कैसे भेजने हैं। तो दोस्तों बाहरी राज्य के अभ्यर्थी को रोकना है। आठ बजे आपसे भी आज लाइव सेशन में जरूर जुड़ेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।